Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों को बताऊंगी फुल नेट की साड़ी कैसे पहने। इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया हुआ था, उसमें मैंने बताया था हाफ नेट की साड़ी कैसे पहने। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये साड़ी फुल नेट की है। अभी मैं आपको पूरी साड़ी दिखाऊंगी और हैवी बॉर्डर है, रेड कलर की साड़ी है, आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा है। और इस वीडियो में मैंने आप लोग को बताया हुआ है कि पल्लू के प्लीट्स कैसे बनाए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा ट्रिक है। आई होप आप लोग को पसंद आएगा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चलिए सबसे पहले आपको अपनी साड़ी दिखाती हूँ। तो ये रही पूरी साड़ी, आप देख सकते हैं फुल नेट की है और बॉर्डर जो है गोल्डन कलर में है और हैवी भी है साड़ी, आप देख सकते हैं। इसमें फॉल लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और एक बात का हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप फुल नेट की साड़ी पहनते हैं तो आपका सैटन का पेटीकोट होना चाहिए। अगर आप नॉर्मल ऐसे कॉटन का पेटीकोट पहनते हैं तो साड़ी का लुक अच्छा नहीं आता और साड़ी बहुत डल सा दिखता है। और जब साटन का पहनेंगे तो साड़ी का लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा और साड़ी जो है बिल्कुल शाइनी दिखेगी। तो इसके बाद सबसे पहले करना है कि फ़र्स्ट राउंड अच्छे से टक करना है और टाइटली टक करना है। तो अभी फ़र्स्ट राउंड अच्छे से टक कर लिया है मैंने और अभी मैं इसमें आपको बताऊंगी कि पल्लू की लंबाई कितनी होनी चाहिए। इसके लिए मैं रफली ऐसे ही पल्लू को ले ले रही हूँ पीछे से घुमाते हुए अपने लेफ़्ट शोल्डर पर। इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो, क्योंकि जो बिगनर्स हैं उनको नहीं पता चलता है कि लेफ़्ट शोल्डर पर लेना है कि राइट पे, तो लेफ़्ट शोल्डर पर ही लेना है। और पल्लू की लंबाई मैं ले रही हूँ घुटने तक, ना ज़्यादा छोटा होता है ना ज़्यादा बड़ा होता है। और ये बॉर्डर सामने आना ही चाहिए, जो भी मैंने दिखाया आप लोगों को। और ये रहे सामने के प्लीट्स बनाने के लिए, तो अभी इसको मैं बाद में बनाऊँगी। और एक बात और बता दूँ, नेट की साड़ी में ओपन पल्लू बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। फिर भी अगर आपको लगता है कि आपको प्लीट्स वाले पल्लू चाहिए तो उसके लिए मैंने बहुत ही अच्छा ट्रिक बताया हुआ है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बनाएंगे पल्लू के प्लीट्स। तो जब भी आप पल्लू के प्लीट्स बनाते हैं तो बॉर्डर की चौड़ाई पहले देख लें। अगर बॉर्डर ज़्यादा चौड़ा है तो आप प्लीट्स थोड़े से पतले बनाएं, क्योंकि बहुत ज़्यादा चौड़ा प्लीट्स अच्छा नहीं लगता है। और इस तरीके से मैं प्लीट्स बना रही हूँ। तो एक एक प्लीट्स को बनाने के बाद मैं अरेंज करूँगी। अभी आप देख सकते हैं एकदम बराबर से बन चुका है। और इसको बराबर से अरेंज कर लेंगे, क्योंकि क्या होता है कई बार हम प्लेट्स बराबर तो बनाते हैं बट जैसे जैसे नीचे उसको अरेंज करते हुए आते हैं तो वो उसके प्लेट्स गुम हो जाते हैं। ऐसा सबके साथ होता है। तो उसको आप ध्यान से देखें और सीधी लंबाई में ही पकड़ें, फिर आपको जो है प्लेट्स बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे प्लेट्स थोड़े से उलझ गए हैं, बट इतना भी टफ नहीं है, हम ध्यान दे के पकड़ेंगे तो पकड़ में आ जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं सारे प्लेट्स मेरे बन चुके हैं। इसको अपने शोल्डर पर मैं रखूँगी तो अभी लंबाई मुझे थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है तो इसको थोड़ा सा छोटा करूँगी, क्योंकि सामने बॉर्डर भी आना चाहिए। ज़्यादा लंबा पल्लू कर देंगे तो सामने का ये बॉर्डर नहीं दिखेगा। तो इसके लिए एक बार मैंने फिर से इसको पकड़ लिया है। इसके बाद इसको सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। अगर बॉर्डर ज़्यादा हैवी है तो हम बड़े वाले सेफ्टी पिन का यूज़ करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। और ध्यान रखें कि जब भी बॉर्डर हैवी है या फिर वैसे भी साड़ी पहन रहे हैं तो बहुत आगे पिन ना लगाएँ, थोड़ा पीछे ही हटके लगाएँगे, नहीं तो आप जितनी बार झुकेंगे या कोई काम करेंगे तो बार बार आपके पल्लू जो है, पल्लू वाले प्लीट्स आगे आ जाएँगे, वो अच्छा नहीं लगता बिल्कुल भी देखने में। थोड़ा सा पीछे ही हटके लगाएँ। तो अभी नेक्स्ट ट्रिक क्या है मैं आपको बताती हूँ। हल्का सा अपने बॉर्डर को इस तरीके से, अंदर वाले बॉर्डर को हल्का सा मोड़ लें और इसको फोल्ड करने के बाद एक छोटा वाला सेफ्टी पिन या बड़ा वाला सेफ्टी पिन, क्योंकि अंदर से लगाना है वो तो दिखने वाला है नहीं, तो इसको सिक्योर कर लेंगे। अभी आप देख सकते हैं सामने का ये प्लेट्स कितना ज़्यादा अच्छा बना है। ये देखिए कितना ज़्यादा परफेक्ट बना है। तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं, हैवी बॉर्डर है, थोड़ा सा स्टाइलिश लुक भी आ जाएगा। तो एक बार मैं फिर से इसको अच्छे से ठीक कर दे रही हूँ, फाइनल लुक दिखाना है आप लोगों को। उसके बाद थोड़ी सी साड़ी मैंने छोड़ दी है क्योंकि मैं सामने वाले प्लेट्स बना रही हूँ। और अभी आप देख सकते हैं जो बिगनर्स हैं वो ऐसे ही प्लेट्स बनाएं तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। मैं दो फिंगर से अपने सारे प्लेट्स को कैसे पकड़ रही हूँ, इससे क्या होता है कि जितने भी प्लेट्स आप बनाएंगे उसकी चौड़ाई लंबाई सब बराबर होगी। उसके बाद बनाने के बाद इसको मैं एक बार अच्छे से पकड़ के उसके बाद बेली बटन के सामने इसको टक कर दूंगी। और जैसे ही आप टक करते हैं बड़े वाले सेफ्टी पिन से इसको सिक्योर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि अगर नेट की साड़ी है या वैसे भी है, अगर आप इसको सिक्योर कर लेंगे तो बिल्कुल आपकी साड़ी खुलेगी नहीं। और नेट की साड़ी में कभी इधर उधर पिन ना लगाएं क्योंकि ये फटने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है इसमें। तो अभी जो साड़ी मैंने छोड़ी हुई थी दूसरे साइड से ऐसे हाथ डाल के इसको खींच लूँगी और ये अच्छे से पकड़ में आ जाता है। नेट की साड़ी है तो आपको अच्छे से दिख भी रहा होगा क्योंकि मैंने बहुत सारे वीडियो में ये ट्रिक बताया है। बहुत सारे लोग बोलते हैं मैम वो पकड़ में नहीं आता है, तो अभी आप समझ गए होंगे। इसको इस तरीके से खींचना है और इसको टक कर देना है। और दूसरी साइड इसको अच्छे से एक बार सही कर लेंगे। आप देख सकते हैं जैसे कि मैं सही कर रही हूँ, क्योंकि ये दूसरी साइड से बिल्कुल फिश शेप दिखता है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अभी अब साड़ी मैंने पहन ली है। आ, ये रहा मेरा फाइनल लुक। तो ऊपर के प्लेट्स भी अच्छे बने हैं, नीचे के भी अच्छे बने हैं। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और मैं आपको सामने से दिखा रही हूँ कि पल्लू वाले प्लेट्स कैसे बने, क्योंकि हैवी साड़ी में, हैवी बॉर्डर की साड़ी में प्लेट्स बनाना इतना आसान नहीं होता है। तो चलिए मिलती हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you, Om Sai Ram. तब तक आप देखिए इसका फाइनल लुक।